आज हम पढ़ेंगे मेंटरलोजी और मिजरिंग इस्टूमेंट का चैप्टर शिक्स का टोपिक बाहिये चूडी के दिग्रवियास का मापन ठीक है कल हमने पढ़ा था वन डियर डैप्ट गेज आज इसके वाद हम पढ़ेंगे बाहिये चूडी के दिग्रवियास का मापन त करने के लिए कोई भी रेखिए यह पर यंदर जैसे पाइए तुल नीत माइक्रो मीटर से यह जन तथा टूल मेकर माइक्रो स्कोप का भी प्रयोग किया जा सकता है ठीक है तो पाइए चुड़ी का दिर्व्यास मापने के लिए हम क्या करते हैं वह निर कैलीपर का प्रयोग क एक्सट्रेड के मतलब किसी बाहिये चुड़ी के अगर हमें व्यास ना पना है ठीक है दिर्व्यास ना आपना है तो इसके लिए हम एक तो वह नेर के लिए पर यूज कर सकते हैं तो ठीक है तूसरा हम एक्सट्रेडल कोंपरेटर तूल लिटर माइक्रो मीटर या टूल मे इसका जो एन्विल है यह दोनों यह चूड़ी के सिर्स को असपर्स करते रहे ठीक है किसी एस युदा होने पर एन्विल के नीचे स्लिप के लगा दी जाती है जिससे एन्विल के संपर्क के अक्स लंबोत होना चाहिए तो इसमें कभी कोई प्रोब्लम हो तो एन्विल के नीचे हम स्लिप के भी लगा देते ही ठीक है अब है गियर क्या होता है के अधर समयने के तथा है ने के लिए प्रयोग किंग किये जाते हैं हमें हैं करनी है सकती ट्रांस्मिट करनी है एक साफ्ट से दूसरी साफ्ट में एक जगा से दूसरी जगा तो क्या यूज करते हैं गियर का यूज करते हैं एक साफ्ट की गती दूसरी साफ्ट पर किस से माध्यम से होता है गियर के माध्यम से होता है गियर दो प्रकार के होते है असपर स्यान्ता किसी बहते हुए दर्व का गुण है दर्व को विभिन पड़तों का बना हुआ माना जाता है तो स्यान्ता कहा है किसी बहते हुए दर्व का कहा है एक प्रोपरेटी है गुण है अदर्व हम क्या मानते है कि वह बहुत सारी पड़तों का बना हुआ है किसी बहते जिससे दर्व की विभीर पड़तों की गति में अंतर रहता है जिसे जो दर्व की अलग पड़ते हैं उनमें कहां रहता है एक अंतर आता है एक्चुली में दर्व का वहागुन जिसके कारण दर्व की विविर पढ़ते एक दूसरे पर अत्रिक्त घर्षन पर लगाकर रोकने का प्रियास करती है दर्व का वहागुण जिससे क्या है जो दर्व की विविर पढ़ते हैं वे एक दूसरे पर क्या है एक रशन भर लगाती है जिससे एक दूसरे को दूसरे को रोकने का प्रियास करती है तो वही क्या लगता है मारा स्यांता खेलाता है फिर स्यांता गुनाद कोपिशैंट ओफ इसकोस्टी तो इसे एफ नहीं टौ है टौ से रेप्रेशन करते हैं मैंने एफ दिखा जिया कि लेकिन टौ है एक्चुली में टौ इक्वल टू यह एक इकवल टू व्यू डीवी स्यांता था ठीक अब है स्यां स्टोक का नियम स्टोक शला माना एक छोटी गोलीकार गोली किसी स्यां दर्व में गिर रही है अब गोली के संपर्क में आने वाली पड़ते गतिमान होती जाती है तो माना कोई एक छोटी गोलकार गोली है जो क्या है किसी विसकस फ्लूड मे स्यान दर्व में गिर रही है ठीक है अब जो गोली के सब बर्ख में जो हमारी पड़ती आएगी लिक्विड की दर्व की वे क्या आएगी गतिमान वे गतिमान हो जाएगी लेकिन जो गोली से दूर है जो पड़ते वे क्या जाएगी विराव हो जाएगी इस कारण दर्व की विभिर पड़तों के वद्दे सापेक्स गती उत्पन हो जाती है तो इस कारण क्या होता है तो दर्व की अलग अलग पड़ते है उनमें क्या है रिलेटी वेलोस्टी सापेक्स गती डावलाप हो जाती है जिसके सब लूप पड़तों के वद्दे परतिरोधी स्यान बल करता है यदि गोली की तरिज्जा इस वोल आर दर्व का स्यांता गुलाक व्यू तथा किसी सड़ गोली का वेग भी हो तो स्टोक के दुशार गोली पर लगने वाला परतिरोधी भल वो कि तरह होगा एक उकल टू सिक्स पाई व्यू आर वी ठीक है फ्लोट वैक कोड़ स्यान किया जाए कि वैस स्यांता के लिए सुग्राई हो जाए तो रोटा मिटर से दर्व की स्यांता ग्यात की जा सकती है तो इससे रोटा मिटर से क्या करते हैं दर्व की स्यांता ग्यात कर सकते हैं फ्लोट के माद्यम से इसलिए फ्लोट को नीचे वाले भाग का अक्षिय धरफ पर वैस्यानता के पड़ती समय दिसीन हो जाते हैं तो जो फ्लोट के कि डारे उन्में पर दाल कर देटेते हैं जिसे में क्या है वह स्यानता के पड़ती वे क्या हो जाती है सैंसिरी हो जाते है अब यादी इस रोटामीटर से दर्व की नियत रखी जाए तो कोन के भीच फ्लोट की स्थिति दर्व की स्यानता दर्स आती है ठीक है जो दर्व की परवाय उसे अगर नियत कोस्ठाट रख दिया तो फ्लोट की इस्तिति दर्व की इस्तियादता दरसाती है ठीक है अब है